हाय दोस्तों, Sai here back with another interesting and most important video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HyperOS का बूट लोडर कैसे अनलॉक करना है। अब यहाँ पर मेरे हाथ में एक फोन देख रहे हो, ये चार बार ब्रिक हो चुका है, चार बार ब्रिक हो चुका है। इसका बूट लोडर मैंने ज़बरदस्ती अनलॉक करने की कोशिश करी, बहुत ज़बरदस्ती करी भाई मैंने इसके साथ।
ए, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
फाइनली चार बार ब्रि, अन, ब्रि, ब्रिक हो गया भाई साहब, ब्रिक हो गया। बहुत पैसा लग गया भाई, स्टूडियो का लाइट बेचना पड़ा मुझे, क्या बताऊं, इसलिए रोशनी कम आ रही है यहाँ से। <laughs> पर आपके साथ ऐसी नौबत ना है, आपको कुछ बेचना ना पड़े, इसलिए मैं आपको एक परफेक्ट मेथड बताने वाला हूँ जिससे आप अपने HyperOS का बूटलोडर अनलॉक कर सकते हो। थक गया हूँ यार, कितना वेट करना पड़ता है, एक महीना नहीं तीन महीना वेट करा मैंने, कितना तीन महीना वेट करा, तीन महीना वेट करा मैंने, तीन महीना वेट करा, तभी भी अनलॉक नहीं हुआ। मेरा मी अकाउंट कितना साल पुराना है? पाँच साल पुराना है। कितना? पाँच साल मी अकाउंट पुराना। फिर मैंने अपने पापा का भी यूज़ करके देखा, वो तो दो साल पुराना है। अरे होता ही नहीं है अनलॉक, क्या करे भाई साहब, समझ में नहीं आ रहा है। मैंने अलग अलग सिम डाले भाई, अलग अलग सिम, रिचार्ज भी डाला, अलग अलग रिचार्ज, अलग अलग सिम भाई। वो परफेक्ट टाइम है ना साढ़े नौ बजे, वो भी करा मैंने, बिल्कुल मैं लेके बैठता था, लेकिन साला होता ही नहीं था यार, क्या करूँ, हर बार निराशा फेस करनी पड़ती है भाई। HyperOS, ये गांड ओएस है भाई, HyperOS नहीं है, गांड ओएस है, गांड ओएस, अनलॉक ही नहीं होता भाई साहब। ये Xiaomi वाले क्यों ऐसा कर रहे हैं, फेंक देंगे हम इनके फ़ोन्स अगर ऐसा करेंगे तो। हम लेते ही हैं क्योंकि बूटलोडर अनलॉक करने देता है ये। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कि वो प्रॉपर स्टेप्स कौन से जिससे आप अपने HyperOS को ईजीली अनलॉक कर पाओगे। नो गारंटी अनलॉक हो जाएगा करके, मेरा ही नहीं हुआ, आपका होगा करके क्यों गारंटी लूँ भाई, मेरा खुद का ही यहाँ पे हुआ नहीं है तो आपका होगा करके। लेकिन हाँ, जो मैं टिप्स, जो मैं इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ, इससे आपका मेथड इजी तो होगा ही, बट चांसेस बढ़ सकते हैं या फिर बढ़ जाएंगे, आपका बूटलोडर अनलॉक हो जाएगा। ठीक है, प्रॉपरली फॉलो करना। अब बाकी किस्मत के ऊपर छोड़ दो, हो गया तो ठीक है, नहीं हो गया तो नहीं। लेकिन आखिरी में जो है इस वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट अलग मेथड बताने वाला हूँ, जिस मेथड के थ्रू तो हंड्रेड परसेंट अनलॉक होना ही है आपका। ठीक है, लेकिन अभी, लेकिन उसके लिए पैसा लगेगा ना, वो पेड मेथड हो जाता है। फिर पेड मेथड के लिए फिर हम थोड़ा सा वेट कर लो भाई, एक हफ्ता, दो हफ्ता, पंद्रह दिन देख लो। फिर भी अगर आपका नहीं होता है और आपको ज़रूरत है बूटलोडर अनलॉक करने की, बहुत रिक्वायरमेंट लग रही है, आपको रूट करना हो सकता है, कस्टम रोम डालना हो सकता है, तब जाके आप इस मेथड को फॉलो करना। ओके, तो चलो गाइज यहाँ पर मैं आपको प्रोसेस समझाता हूँ पूरा step-by-step. सबसे पहले आप अपना फ़ोन लोगे जिसमें HyperOS रन कर रहा है। ओके, उसके बाद अपना मी अकाउंट लॉगिन करोगे अपने फ़ोन के ऊपर। याद रहे आपका मी अकाउंट थर्टी डेज पुराना होना चाहिए। अगर थर्टी डेज पुराना नहीं है तो वेट करो थर्टी डेज, या फिर अपना फ्रेंड, मम्मी पापा जिसका भी मी अकाउंट है जो तीस दिन से पुराना है उनका मी अकाउंट लॉगिन करो। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, आप यहाँ पे जो भी सिम कार्ड यूज़ कर रहे हो उस सिम कार्ड में रिचार्ज होना चाहिए। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, उस सिम कार्ड से पहले कोई भी मी अकाउंट अनलॉक नहीं होना चाहिए, मतलब कोई डिवाइस अनलॉक करा ना हो उस मी उस सिम कार्ड के ऊपर, याद रखो, ठीक है। तो ये चीज़ें याद याद रखना। उसके बाद जो भी गूगल अकाउंट लिंक कर रहे हो या फिर जो भी फ़ोन नंबर लिंक कर रहे हो यहाँ पर, वो सारी चीज़ें फ्रेश होनी चाहिए, ना कि किसी दूसरे डिवाइस से रिलेटेड होनी चाहिए। मतलब एक साल में आपने कोई भी डिवाइस अनलॉक ना करा हो उस सिम कार्ड से, उस फ़ोन नंबर से। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, मी अकाउंट जैसे ही लॉगिन होता है सक्सेसफुली, अपने डिवाइस के ऊपर फाइंड my device on करना है और जितने भी क्लाउड सर्विसेज जो भी यहाँ पर है वो सब ऑन कर लो तो अच्छा रहेगा। ये एक एडिशनल टिप बोल के समझ लो, ज़रूरी नहीं है ये, बट कर लोगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये चीज़ हम काफ़ी टाइम से करते आ रहे हैं, क्योंकि ये रिक्वायरमेंट होती है, एक बेसिक रिक्वायरमेंट, एक फॉर्मेलिटी समझ के इसको कर लो, अच्छा रहेगा, सेफ जोन पे रहोगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि कभी-कभी आप पे ऑन होता नहीं है फाइंड my device वगैरह, तो दो तीन बार ऑन करने की कोशिश करो। मेरे केस में एरर आया तो मैंने इसको दोबारा करा, तो अब देखो आपके सामने रिजल्ट है, अभी ये ऑन हुआ है। तो इस चीज़ को याद रखना आप, ओके। नेक्स्ट चीज़ें इंपॉर्टेंट वाले टिप्स भी आपको बताऊंगा, ध्यान से सुनो, ओके। सिम कार्ड में रिचार्ज होना चाहिए, याद रखो इस चीज़ को, ओके। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने ऑन कर ली, find my device, cloud services, सारी के सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर ऑन कर ली है, ओके। अब हमें चलना है पीछे, बैक आना है। बैक आने के बाद आपको चलना है अबाउट फोन में। यहाँ पे ओएस वर्जन लिखा रहेगा, इस पे six to seven times tap करोगे जब तक बोलेगा नहीं कि you are now a developer. You are now a developer बोला तो नीचे चलो सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में डेवलपर ऑप्शन ऑन करो, ओईएम टॉगल ऑन करो, ठीक है, ओईएम टॉगल ऑन करना है। उसके बाद अपने डिवाइस को मारना है एक बार रीबूट। चलो मारते हैं। फोन जैसे ही चालू होगा, याद रखो एक इंपॉर्टेंट चीज, यहां पर जो है आपका ओईएम टॉगल डिसेबल नहीं होना चाहिए, ओके। तो मैं आपको दिखा देता हूं एक बार। Additional settings, developer option on है हमारा, ओईएम टॉगल भी ऑन है, यूएसबी डिबगिंग भी यहाँ पर आपको ऑन करके रखना है, आगे एक काम आने वाला है, मैं बताऊंगा किस लिए। उसके बाद मी कम्युनिटी एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर दो, लॉग इन करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली ये लॉग इन ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ओके ओके नेक्स्ट नेक्स्ट करोगे तो, क्यों? क्योंकि हमने डिवाइस में ऑलरेडी मी अकाउंट लॉग इन कर रखा है। अब यहाँ पर वाईफाई यूज कर सकते हो या मोबाइल इंटरनेट, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद यहाँ पे अनलॉक बूट लोडर का एक ऑप्शन शो हो रहा है, ये शायद आपके इसमें शो ना हो तो वेट करो थोड़ा टाइम, ऐप ओपन करके रखो, शो करेगा। ये अनलॉक बूट लोडर पे क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पर अप्लाई करना है, पर अभी नहीं, टाइमिंग लगाना है, ठीक है। टाइमिंग कब लगाओगे? इंडिया में 9:29 50 सेकेंड्स जब होगा तब अप्लाई पे क्लिक करना स्टार्ट करना है आपको। तो मैं यहाँ पे पहले से ही अप्लाई पे क्लिक करना स्टार्ट कर रहा हूँ, 929 और कुछ सेकंड्स के बाद ही अप्लाई करना स्टार्ट कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ मैं ऐसा? क्योंकि मैं फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ, 3 महीने से ये दबा दबा के अप्लाई पे परेशान हो चुका हूँ भाई, ठीक है। 9:30 बजने से पहले ही ये प्रोसेस मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। 9:30 बजे तो मैं करता ही हूँ, पर 9:30 बजने से कुछ सेकंड पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूँ और मेरे को परमिशन 3 महीने से मिल ही नहीं रही है। मैं पागल हो चुका हूँ इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो आपको मैं बता रहा हूँ एडिशनल चीज़ें कि आपको 9:29 50 सेकेंड्स जैसे ही होगा फटाफट क्लिक करना स्टार्ट करो, जब तक यहाँ पे आपको परमिशन मिलती नहीं है। यहाँ पे लिखा आ जाएगा परमिशन मिलेगी तो ये परमिशन मिल चुकी है आपको करके, ठीक है। अब कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि परमिशन आपको मिल चुकी होती है लेकिन यहाँ पे शो नहीं करेगा कि आपको परमिशन मिल चुकी है, क्योंकि सर्वर में बिजी इतना होता है, इतने सारे लोग ट्राई करते हैं इसलिए। तो उस केस में क्या करोगे, यहाँ पे जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक कर दोगे, अम, 929, 930 तक आपने मार दिया सब कुछ क्लिक क्लिक करके। अब एक बार जो है फिर भी यहाँ पे आपको नहीं कुछ परमिशन मिला करके ऑप्शन नहीं आया है तो एक बार चले जाओ अपने एडिशनल सेटिंग्स के ऊपर। याद रहो इंटरनेट ऑन करना है आपको अपने मोबाइल डिवाइस का। यहाँ पे जो है मी अनलॉक स्टेटस पे क्लिक करके एग्री करके ऐड माय अकाउंट पे क्लिक कर दो, ठीक है। ऐड अकाउंट करने के बाद यहाँ पे ऐड हो जाता है, ठीक है, क्योंकि सर्वर बिजी होने की वजह से वो शो नहीं करता है। पर मेरे केस में वो भी नहीं हुआ, मेरी किस्मत ही इतनी खराब है। तो यहाँ पे मैं एक दूसरा मेथड बता रहा हूँ, ये स्क्रिप्ट मेथड है। तो यहाँ पर जो है आपको एक HyperOS की स्क्रिप्ट डाउनलोड करनी है, ठीक है, और इस स्क्रिप्ट को डाउनलोड करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और इस स्क्रिप्ट को पेस्ट करना है प्लेटफॉर्म टूल्स के फोल्डर के अंदर। ये प्लेटफॉर्म टूल्स क्या है, एक जिप मिलेगी, इसको डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट करो। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसके अंदर स्क्रिप्ट डालो, इस स्क्रिप्ट पे डबल क्लिक मारो, उसके बाद ये ओपन होगा। ओपन होने के बाद फोन कनेक्ट करो, यूएसबी डिबगिंग ऑन होनी चाहिए फोन का। यहाँ पे पूछा जाएगा आपका डिवाइस चाइना का है क्या, तो एन लिख के एंटर मारना, पहले पहले ऑप्शन आएगा एन लिख के एंटर मारना है। ओके, एन लिख के एंटर मारने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करोगे, यहाँ पर वाई वाई लिखते जाओ और एंटर मारते जाओ। होता है क्या मी अकाउंट ऐड देख लो अपने डिवाइस के ऊपर, डिवाइस खोल के रखो, मी अनलॉक स्टेटस वाला जो फंडा होता है वो खोल के रखो और देखो। मैंने बहुत कोशिश करी, ऐड अकाउंट फिर भी नहीं हुआ। उसको बाइंड अकाउंट बोलते हैं, ऑटोमेटिक बाइंड होता है स्क्रिप्ट की वजह से, पर वो भी मेरे केस में काम नहीं करा। तो वो HyperOS जो स्क्रिप्ट थी वो भी वर्क नहीं करी मेरे केस में। भाई क्या बदनसीब है तो पता नहीं। एंड फाइनली यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको एक क्लिप दिखा रहा हूँ जिसको मैं 3 महीने से रिकॉर्ड करते ही जा रहा हूँ भाई साहब। देखो हो ही नहीं रहा अनलॉक मेरा, ये इस तरह का मेरे को चचोलबाजी हो रही है। उसके बाद फाइनली गाइज मुझे पेड सर्विस लेनी पड़ी मेरे Xiaomi का HyperOS का bootloader unlock करने के लिए। पेड सर्विस लेनी पड़ी, मैं खुद से कुछ नहीं कर पाया। क्या करूं, किस्मत ही अच्छी नहीं थी शायद मेरी, उतनी अच्छी नहीं थी क्योंकि मेरे को मी कम्युनिटी में परमिशन ही नहीं मिल रहा था इतना तामझाम करने के बाद भी। तो फाइनली मेरे को पेड सर्विस ही लेना पड़ा। अब मैं आपको ये जो सेकंड मेथड बता रहा हूँ ये पेड सर्विस वाला मेथड है और इस मेथड में आपको पैसे देने पड़ेंगे। जी गाइस, ये मेथड पेड है। तो इसका क्या फंडा है मैं आपको समझा देता हूँ पूरा टोटली, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या होता है, एक बंदा रहेगा, वो बंदा अपना आईडी पासवर्ड मतलब user name password phone number OTP सब देगा, ठीक है। आप अपने फ़ोन में लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद जो है आपको मी कम्युनिटी में जाके कुछ अप्लाई नहीं करना होता है, सीधा आप डेवलपर सेटिंग्स में जाओगे, डेवलपर सेटिंग्स में जाके आपको सिंपली वहाँ पे ऐड अकाउंट होता है ना, वहाँ पे ऐड अकाउंट पे क्लिक करना है। पहले तो लॉगिन कर लोगे, वो जो आईडी पासवर्ड देगा वो, और ऐड अकाउंट पे क्लिक करना है। ऐड अकाउंट पे क्लिक करने से पहले आपको सिम कार्ड लगाना है, सिम कार्ड में रिचार्ज होना चाहिए, कोई भी सिम कार्ड चलेगा। अब यहाँ पे कुछ लोगों का कन्फ्यूजन ये रहेगा कि भाई मैं तो उसका अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ तो उसका ही सिम लगेगा। नहीं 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 नहीं, कोई भी सिम डालो उसमें रिचार्ज होना चाहिए, ठीक है। और वो सिम कार्ड पे ज़्यादा मी अकाउंट अनलॉक नहीं होना चाहिए, एक ही मी अकाउंट आपका वो अनलॉक होगा। वो नई सिम होगी पुरानी सिम होगी कोई दिक्कत नहीं, पर एक ही मी अकाउंट ऐड होगा, क्योंकि वहाँ पे आपको एरर आ जाएगा अगर आप मतलब एक से ज़्यादा मी अकाउंट वहाँ पे उसी सिम कार्ड पे अगर ऐड करने की कोशिश करोगे, भले अकाउंट दूसरे का यूज़ कर रहे हो, मतलब लॉगिन अकाउंट आप दूसरे का यूज़ कर रहे हो, बट लेकिन जो सिम कार्ड है वो एक ही सिम से अगर आप बार बार अनलॉक करने की कोशिश करो, ऐड अकाउंट करने की कोशिश करो, एरर आ जाएगा कि बहुत सारे सिम्स इस अकाउंट पे ऐड हो चुके हैं, अब नहीं हो सकता है, एग्जिस्ट खत्म हो चुका है, ऐसे ऐसे कुछ एक्स वाई जेड कुछ एरर आएगा, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको दूसरी सिम डालनी पड़ेगी रिचार्ज डाल के, और उसके बाद ऐड अकाउंट करना पड़ेगा। ऐसा एरर आ सकता है, बता रहा हूँ, मेरे केस में आया है। मैंने एक bootloader unlock करा है एक डिवाइस का उसी अकाउंट से, ठीक है। फिर दूसरा अकाउंट मैंने लिया और दूसरे अकाउंट से मैं जब यही सिम को डाल के ऐड अकाउंट करने की कोशिश करा तो ऐड ही नहीं हो रहा था, एक सिम पे एक ही अकाउंट ऐड होता है बोला उसने। सही है, क्या बोले अभी। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको क्या ध्यान में रखना है, फिर आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करोगे, ऐड अकाउंट हो जाएगा, बाकी स्टेप पूरा सेम रहेगा। पीसी हो तो पीसी, दूसरा फ़ोन होगा तो दूसरा फ़ोन, वहाँ पे कनेक्ट करोगे और अपना वही जो आईडी पासवर्ड आपको उस बंदे ने दिया था उसी का लॉगिन मार के ओटीपी डाल के अनलॉक पे टैप करोगे, धड़ से अनलॉक हो जाएगा। अब धड़ से अनलॉक हो भी सकता है, नहीं भी सकता है, क्योंकि वहाँ पे Xiaomi का एक फिक्स है कि वो आपको वेटिंग टाइम दे सकता है। वो मी अकाउंट में परमिशन लेना, मतलब मी कम्युनिटी में परमिशन लेना, वो एक अलग बात है, वो चीज़ नहीं है। लेकिन जब अकाउंट ऐड करोगे, जब bootloader unlock करने जाओगे, वहाँ पे भी आपको टाइम मिल सकता है। किसी को पंद्रह दिन या ना चौदह दिन का टाइम मिल सकता है, किसी को एक हफ्ता मतलब सात दिन का टाइम मिल सकता है, किसी को तीन दिन का, किसी को दो दिन का। मेरे को दो या तीन दिन का टाइम मिला था जब मैंने अनलॉक करने को गया था। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, उसके बाद अनलॉक हो जाएगा। अब उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि उसके बाद जो है आप जो है अब ये अकाउंट आपको मिलेगा कहाँ कैसे और उस बंदे से आप कॉन्टैक्ट कैसे करोगे, वो भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। जो अपना टेलीग्राम चैनल है Sai Ponnamanda, उसको ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद वहाँ पे मैं पोस्ट डालूंगा, ठीक है, पिन कमेंट मतलब पिन पोस्ट डालूंगा। पिन पोस्ट मतलब जो पिन होगा, मतलब उस पोस्ट में मेंशन करूंगा कि ये बंदे का व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपको अपना मी अकाउंट पेड से अनलॉक करवाना है, पैसा दे के अनलॉक करवाना है, तो आप इस बंदे को व्हाट्सअप पे कांटेक्ट करिए करके मैं बोलूँगा, ठीक है। व्हाट्सअप पे कांटेक्ट करने के लिए बोलूँगा, उसका नंबर दूंगा वहाँ पे। तो आपको उसी नंबर पे मैसेज करना है और उससे बातचीत करनी है, जो भी आपका डील है वो कर लेना है। बीच में मैं नहीं रहने वाला हूँ, आप ही डील करोगे। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी है, मैं उस पोस्ट में मेंशन कर दूंगा कितने अकाउंट है। तो अगर उस बंदे ने बोला कि मेरे पास तीन अकाउंट है तो मैं तीन अकाउंट है करके मेंशन करूंगा, ठीक है। उसके बाद वो पोस्ट डिलीट कर दूंगा भाई, जब तक अकाउंट है तब तक वो पोस्ट रहेंगी, मतलब जब तक उस बंदे के पास अवेलेबल अकाउंट है तब तक पोस्ट रहेगी, उसके बाद डिलीट कर दूंगा। फिर से उसके बाद पोस्ट, मतलब फिर से पोस्ट डालूंगा अगर उसके पास नए अकाउंट अनलॉक वाले आते हैं तो, ठीक है। ये चीज़ इसलिए करने वाला हूँ क्योंकि आपको भी तकलीफ नहीं और उस बंदे को भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए, इसलिए। और हाँ, आप सिर्फ इसी नंबर पे, जो नंबर मैंने अपने चैनल पे दिया है व्हाट्सअप का, मैं टेलीग्राम आईडी इसलिए नहीं दे रहा हूँ, वहाँ पे भी फ्रॉड हो रहे हैं, इसलिए मैं सिर्फ वही व्हाट्सअप के नंबर पे आपको उसको डीएम करना है, पूछना है, डील जमती होगी तो कर लो, ठीक है। अगर आपका अनलॉक होगा तभी वो पैसा लेगा, नहीं होगा तो वो पैसा नहीं लेगा, अगर लिया होगा तो वापस कर देगा, ओके। और एक बात, आप उसका व्हाट्सअप नंबर छोड़ के कोई और बंदा आपको मैसेज करता है, व्हाट्सअप पे तो नहीं करेगा, आपका नंबर कैसे पता चलेगा किसी को, पर टेलीग्राम में ज़रूर करेगा मैसेज वो कि मेरे पास मी अकाउंट है भाई ले लो, पेड है, ज़्यादा मत देना, तीन सौ चार सौ पाँच सौ दे देना मैं कर दूंगा भाई, सौ रुपये देना मैं कर दूंगा भाई, मैं साई का आदमी हूँ, मैं साई का आदमी हूँ भाई, मैं मोदी का आदमी हूँ भाई, मोदी का आदमी हूँ, मैं राहुल गांधी का आदमी हूँ, मैं राहुल गांधी का आदमी हूँ,
लगता है?
आय हमको बैगन।
कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है?
ऐसा बोल के अगर आपको कोई बोल रहा है तो भाई समझ लेना कि वो आपकी मारने वाला है। तो कृपया करके ऐसे लोगों को ब्लॉक करके फेंक दो वहाँ से, किसी पे भरोसा नहीं करना, ओके। बहुत फ्रॉड हो रहे हैं भाई, सच में हो रहा है भाई, मजाक थोड़ी चल रहा है, मेरे दोस्त के साथ ही हो चुका है दो तीन बार फ्रॉड, तो आपके साथ ना हो इसलिए। और मेरा नाम लेके आएगा ना, अरे हट, उसको बिल्कुल ऐसे पिछवाड़े पे धक्का मार के भगा देना, ठीक है, ओके, समझ रहे हो। तो बस आपको जो नंबर दे रहा हूँ उस पर कॉन्टैक्ट करो, उससे बात करो, डील जमती होगी पटती होगी आपके दोनों की तो कर लो, उससे बात करके अनलॉक कर लो, अदरवाइज पसंद हो तो ही करो, नहीं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ओके। और और क्या, बस हो गया भाई, यही प्रोसेस है। अब मैं क्या है बोलूँ, इसमें मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, वो Xiaomi का है, मैंने तो जितना कोशिश करता हूँ कि हम फ्री में हो, मैंने खुद ही ट्राई करा तीन महीने फ्री करने की, पर हुआ ही नहीं मेरे फ्री में। लेकिन हाँ, जो टिप्स और मेथड्स बताए हैं उसको फॉलो करो भाई, क्या पता हो जाएगा। क्योंकि उस बंदे के हाथ से मैंने देखा है कि दो तीन अकाउंट वो खुद से परमिशन दिलवा रहा है। अब वो ऐसे रीज़न में रहता है, उसको ज़्यादा मतलब उस रीज़न में शायद एक्सेप्ट हो रही है एप्लीकेशंस, या फिर कुछ और तरीका भी हो सकता होगा, बट उस बंदे के पास हो जाती है। <laughs> मेरा भी उसने दो अकाउंट परमिशन ग्रांट करवा दिया, जो मेरे से नहीं हो गई वो उससे हो गया। अब हम भी तो वही टाइम सब कुछ वही रूल्स फॉलो करें, लेकिन होता है भाई रीजन के हिसाब से भी कुछ कुछ चीज़ें हो सकती है, ठीक है। तो आप देखो, ठीक है। तो यही वीडियो था, वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया, thank you, love you guys, good bye, take care. Please video को लाइक शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।